नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, स्वागत्छे आप सर्वेनु डिजिटल प्लेटफों सुधिर सर्व बायोलोजी में हवे आधनो लेक्चर 11 साइन्स माटे नो लेक्चर छे अने 11 साइस नी अंदर लास्टाइम आपड़े बे अलग-अलग प्रकार नी सुरुष्टी हो कम्पलेट गिरीती एमाथी सवथी पेली सुरूष्टी हती एहती मोनेरा एनी अंदर आपड़े अलग-अलग प्रकारे बे प्रकारना बेक्टेरिया वो विसे अभ्यास किरोतो पेला बेक्टेरिया हता एहता आरकी बेक्टेरिया अने बिजा हता एहता यू बेक्टेरिया हुए आतना दिवस नी अंदर आपड़े अभ्यास करवानों छे फूग विसे बरबर छे फूग विसेनों अभ्यास करवा माटे 7 पेला तो आपड़े फूग नी अमुक प्रकाणी केरेक्ट्रिस्टीक मतलब केना लक्षणो जाणवा ज़रूरी छे अने लक्षणों जहेना पछी ए फूग ना रहिठान आउप्रांत एना अलग अलग प्रकार ना प्रकार विशे पन जानवू जरूरी छे मतलब के फूग छे एक एवा निवास्थान नी अंदर रहे छे कई रिते मानस माटे फाइदा का रख छे कई रिते नुक्षान का रख छे तो ए बदाई विशे जानवानू छे फूग छे एक कई रिते पोतानों खोराख मेलवे छे मतलब के पोषण नी पद्धती कई रिते छे एनू देहनू श्ट्रक्चर कई रिते छे मतलब के एनू सरीनू बंधारन के वुँ छे कोस दिवाल हाजर छे के गेर हाजर छे कई रिते पोते प्रजनन करे छे एकसेटरा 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 ए बदाई विशे नी महीती आपड़े आधना लेक्चर नी अंदर लेवानी छे तो अवे सवथी पेलातो सुरुष्टी फूग विशे आपड़े अभियास करिये तो पेल्लू वाक्या बंध सरस्रीते बेस्तू ओई सुरुष्टी फूग ने तो पेल्लू वाक्या छे के फूग छेने ए सवथी पेलातो सर्वत्र निवास्थानों मा वित्रण दर्शावे छे परबर छे सर्वत्र निवास्थानों मा सु दर्शावे छे तो के वित्रण दर्शावे छे मतलब के वू केवा मा आवे छे के फूग अत्र तत्र सर्वत्र बद्धी जग्या आई जवा मले छे थोड़ा केवा आपणे एक्जाम्पल लई ये फूग वीजे ने तो फूग छे ने इने अंदर तमने थोड़ा केवा टेक्सबुक ने अंदर एक्जाम्पल आई पाजे कि आपणे ब्रेड उपर तातना जेवी रचना जोईए तो इजेत आतना जेवी रचना छेने इपण एक प्रकार नी फूग अच्छे अने आपड़े कईये छी ये म्यूकर बरबशे सु कईये छी ये तो के म्यूकर त्यार पची बिजा पणे एक्जम्पल आई पाचे क्या तो के बिलाडी नो टोप अथवा तो आपड़े येने बिजा नामे ओलखिये छी ये मश्रूम के जेनो खोराक तरीक ये उप्योग थाई छे खुबज वदारे प्रमाणमा आई लेवल ओप प्रोटीन हाई कंटेंट ओप प्रोटीन धरावे छे तो मश्रूम छे ने ये पणि एक प्रकार नी फूग छे त्यार पची अमूग फूग छे ने वनस्पती ये प्राणी मा रोग कारक माटे जवाब दार छे तमने एक्जाम्बल आई पूछे कि अमूग छे ये वनस्पती मा रोग माटे जवाब दार छे अने अमुक्षय ने प्राणी मा रोग माटे जवाब दार छे वनस्पति नी यंदर रोग माटे जवाब दार छे नी यंदर तमने लिखू छे के नारंगी नो सडो नारंगी नो पाक वई यनी उपर छे टपका टपका जवा मले नारंगी उपर चाठा जवा मले, अथवा तो लिम्बू उपर पन चाठा जवा मले अने गणीवकाच चे फ्रूट चे इसड़ी जाई तो इसड़वा माटे जवाबदार चे इस फूग चे त्यार पची राईना परणा मा राईना परणा चे इनीवकाच छफे टब का जवा मले अने ईजे सफेट टब का जवा मले इपन फूग ने गारणे चे त्यार पची घवनी अंदर, अत्वा तो मगफली नी अंदर गेरू रोगाबे तो इगेरोचेल झूल ये एक फुग थी थाई चे कैसे पकसिन यहां कई फुग कैसे आवैं आवैचे तो एवी फूग छेके वनस्पती दोग मांटे जवाबदार चे दो पच्वेच प्राणी वनी यंदर दोग मांटे जवाबदार हो िनय फूग तो तमने टेक्स्बुक माना थिया पुपण मनुश्यनी अंदर घणा बदा रोग, for example, दादर, आउप्रांत, खरजवू, आ बदाई रोग शेने, ये पण फूग द्वारा थाईचे, फूग शेई, पोते नुक्षान पण करेचे वनस्पतियने प्राणी मा, हवे आपनने फैधाकार करेचे तो फूग शेने घणो बदी रिते फैधाकार क्ण रक शेए, घणी बदी फूग शेने एखासकरी ने थन्डा पीना, एडले आल्कोहलिक पिन बनावा मा उप्योगी शेए, दारू बनावा माटे, अथवा तो बीयर बनावा माटे, और इफूग नू न प्रतीजेविक द्रव्य, एचलेक एंटीबैॉटिक्स दवा बनाव माँ प्रतीव में पणुप्योगी छे, कई तो एनी अंदर आवसे पेनिसिलियम सुआ आवसे तो के पेनिसिलियम तो अहां छे ने आपड़े अलग अलग प्रकार नी फूग विशे नी येवी माहिती लिदी के जे फूग आपने फाइदाकार कई शे और नुक्सानकार कई शे नुक्सानकार कमा घणा बदा रोगों माटे जवाबदार शे अने फाइदाकार कनी अंदर से शेना माटे जवाबदार शे तो के कोई ने कोई रिते आपनने फाइदो करे शे आईजरी खुराक बनावा माटे वोई का तो अलकोवलिक युग तो ठंडा पीना बनावा माटे अथ्वा तो दवा बनाव माटे पणुई हमे फूग सवथी पेला तो क्या निवास्थान नी अंदर वित्रण दर्श आवे छे एटलेस फूग नुँ निवास्थान फूग शेने इब्य वातावरण नी अंदर जो आमले एक आवसे उफालू वातावरण अने बिजू क्यों आवसे तो के भेज वालू वातावरण मतलब के इस सूस्क अने ठंडा वातावरण नी अंदर थती नथी अगो तामने प्रस्णे ओपूछू कि शा माटे आपणे आपणो खोराक्षे गरे कि जे लाम्बा समय माटे साचवानो इफ्रीज मासु काम मुक्या ची है तो फ्रीज नी अंदर वातावरण क्यों चे तो के फूग न लागे ने येव क्यों तो जे सूस्क अने ठंडू मतलब के उफालू अने भेजवालू उए तो खोराक्षे एम एनी उपर फूग नू अटेक थवानी संभावनारे पण जो ठंडू अने सूस्क वोई तो खोराक उपर अटेक थवानी संभावनारे ती नथी एडले आथ यू फूग भीसे नी जनरल माही ती नेक्स्ट आगलनो जे फकरो छे एनी अन्दर आवसे के फूग नू देह मतलब के फूग नी देहरचना जो आब बताए प्रस्णा जेने बभी अमार्क नी अन्दर अलग रिते पुछाई शके पन टेक्स्ट बुक नी अंदर तमने जेने आख्या आख्या कू हलंग आपी दिदू छे तो आपड़े जेने बेटर छे के पाट बाई पाट याद राख्ये तो जेती करेने तमने सरलता थी याद रही जासे अवे देहरचना सवथी पेला तो केई हुए तो केछेना सवथी पेला तो फूग एक कोशी छेक बहु कोशी आपड़े याद राख्यों जरूरी छे और प्रश्न थाए के फूग एक कोशी छेक बहु कोशी तो एक कोशी छेन एक कज फूग छे पर अबर जन्राली फूग छेनी एक कोशी वही शके औने बहु कोशी वही शके पनाखी फूग सुष्टी माँ एक कज फूग एवी छेके जे एक कोशी छे औने इई आउसे इस्ट आ के वी छे एक कोशी औने बाकी नी बद्धीज फूग के वी छे तो के बहु कोशी मतलब के फूग छेई एक कोशी छे अने बहु कोशी पाण छे अवे एनी आपड़े देह रचना वी से अभियास करिये थोडो कि देह रचना फूग नी अंदर केवी वई तो आपने खबर छे के बद्धी फूग नी देह रचना छेने एक पातला अने सुतर ना तातना जेवी रचना जरावे सुतर ना तातना के जेने आपड़े एक नाम्थी ओलग खिया छिये कवक सुत्र सुग कईया छिये तो के कवक सुत्र कवक सुत्र एटले सुँ थाई सवथी पेला तो ई तो कवकҽ 5 अटले सुओ थाईatti तो कि ए बधाय ताताना वो भेगा मली अने एक रचना बनावे जीना केवा मा आवे छे कवक जाड़ બરોબર છે સુકે હમાવે છે તોકે કવક જાળ એલે કવક સુત્ર આટ્લે સુંં થાય તોકે કવક તંતો ઓટે તાત આ બ્રેડ મોલ ઓએ તો એની ફર્તે આરીતે તાતણા થઈ જાય બ્રેડ ઓય અને આપડે ભિની પાણી ની અંદર પલાલી પરોબર છે એટલે જે કવક સુત્ર હછે એપોતે કેવી રચના ધરાવે છે તો કે બહુકોશ કેંદ્રી રચના જાળ છે એપર્દા યુક્તપણ હોઈ અને પર્દા વિહીન પણ હોઈ છે પર્દા યુક્તપણ હોઈ અને પર્દા વિહીન પણ કવગ જાળ ઓઈ છે બરોબર છે એટલે કે વાસું માગે છે કે આ વસ્તુ તમારે ક્યાં યાદ રાખવાન રેશે કે આપડે આગળ ફુગનું ક્લાસીપીકશન કર્સું આસ્કો માઈ સીટીસ બેસીડો માઈ સીટીસ ડુટેરો માઈ અતીયાર તમારે કજવસું યાદ રાખપાનું કવક સુત્ર હછે એ બહુકો કેંદ્રીએ હોઈ અથવાતો એમાં ત્રાશા પટ્યા પણ આવેલા હોઈ હવે આપણે વાદ કરીએ ફુગની કોસ્દ દિવાલ વીશે ની તો બધદ્દા એને પુગની કોસ્દ દિવાલ સે ની બને લી તો કે કાઇટીને ની કાઇટીને ની બિજુકાઈ ની એટસે વન ટાઇપ્થે ફુગ છે એ પોતે પરોપ જીવી છે લે પોતે વનસ્પતી જેં પોતે ખુરાક બનાવતી નથી તો પોસણ ની પદ્દતી છે ને ફુગ ની અંદર ત્રણ પ્રાકાર ની વઈ છે એમાથી સૌથી પેલું આવસે પરોપ પ્રાણી છે એના સરીર ઉપર વસવાટ કરે એમાથી પોષણ મિળવે એને કેવઈ પરોપ જીવી મરુતોપ જીવી એટલે સુંં થાય તોકે મરુત અને કાર્બનીક આધારક માથી ખોરાક મિળવે એને સું કેવામાવે છે લાઇકેન વીશે જોકે આપણે નેક્ષ્ટ લેક્ચેરમાં ભણવાનુ છે લીલ અને ફુગ નું સાહે બંને ને એક બિજાથી ફાઇદા થાય છે તો એને સું કેવામ આવએ છે તો કે સહ્જાં જેવન આટલે સું થઈ તો હોઈ તો એને સું કેવામ આવે છે તો કે સહ્જાં જેવન અમુક ફૂગ એવી છે કે જે વનસપતી ના મૂળતર સાથે સહ્જીવન ગુજારે તમે એક વનસપતી નું એ નામ આપુ પઈનસ પઈનસ પઈનસપતી ગુજરાતી મેને સરું કે સરુનુ ફક્રો બિજો આવે છે ની અંદર આવુશે ફુગની અંદર જવાં મળતુ પ્રજનન એટલે આમે આપણે લખ્સુ પ્રજનનન પદ્ધથી આટલો તમાર ફટા પટ સ્ક્રેન્શોટ પડોહે તો પાડેલે આખ્ય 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 આકું ઇરેજચ કરી ના એમાં સૌથી પેલ આઉશે વાનસપતિગ પ્રદન ત્યાર પછી આઉશે અલીંગી પ્રદન અને ત્યાર પછી આઉશે કલીકા સરજન બરબર છે અને આઉં પ્રાંત બીજાણું નીરમાણતોની આપણા પડે ઉલખીએ કે ભાજન અને કલીકા કલીકા નું નીરમાન થાઈ અની કલીકા નું નીરમાન થાઈ પરીણા મે કલીકા સરજન ની પ્રકરીયાતાઈ હવીકા આબદાઈ વીકા તમારે અભીયાસ કરોવવઈ ને તો મારોજા જે ચેનલ છે ની અંદર વિડ્યાની ખાસકરીને 12Science નું માતો પલેલીસ્ટ માજ આજાજો 12Science ના જે ચેપ્ટર શેમાં પ્રકરણ પેલું છે अने प्रक्रण पेलानी अंदर अलिंगी प्रद्नन एक आखो टोपिक शे इए अलिंगी प्रद्नन नी अंदर कई रीते प्रद्नन थाई जे न अउखंडन कलिका सर्जन ने भाजन न इबदेवी से में तमने साराम सारीते सम्झाए वुशे अलिंगी प्रद्नन कई रीते कर से तोके ब्या प्रकारना बिजानू उद्पन कर से एक आव से चल बिजानू अने एक आव से चल बिजानू बर्बर छे चल बिजानू वटलेसुँँथाई तोके जे बिजानू कशा धरावता होई यहलन चलन करी शकता नोवई ते अलिंगी अने वानसपतिक प्रद्नन वुशे क्ये मां नभी संताति उत्पन करवा माटे 2 सजीव नी जरू नत पड़ती एकद सजीव छेही नवी संतति उत्पान करेजे。 अलबर लिंगी प्रत्नान छेही कई रित थासे? तो के कणी बिजाणू? अबलदाय बिजाणूना नाम छे. त्यार पचे धानी बिजाणू अने प्रकणी बिजाणू. आ बद्धा है द्वारा जे प्रद्णन निप्रक्रिया थासे इकाई थासे तोके लिंगी प्रद्णन हवे ज्यारे फूगनी अंदर लिंगी प्रद्णन निप्रक्रिया जोवा मलती होई त्यारे अनी अंदर त्रण अलग-अलग प्रकारना स्टेप्स जोवा मले यहां सवत्थी पेलु आउसे जीवरस संयुगमन, त्यार पछी बिजु आउसे कोश केंद्र संयुगमन, अने त्रीजु आउसे अर्धी करन. कि जीवरस संयुगमन अने भेगः थाउस, त्यार पर चाल त्यार पछी बिजुगमन, त्यार प्रधी बिजुगमन. त्यार पची कोस केंद्रा संयूगमन अट ले सुँँँ थाई तो के जहारे बे अलग-अलग प्रकार ना बिजानू ओए धारो के आ रीते बे बिजानू ओए आ पेलू छे ना बिजू छे तो येना कोस केंद्रा छे ना येक बिजा साथे भेगा थाई अर्धी कराणर ले सुँँ थाई तो सवथी पेला तो आप बिजानू कई दिते उत्पन थाई अब इफलकाई शे ना इफलकाई विशे ना आपडे मही ती छे लास लेक्चर नी अंदर आई पीती इफलकाई नी अंदर एक विशे प्रकाणी प्रक्रिया थाई जेने के वामावे छे अर्धी करण नी प्रक्रिया अने इए अर्धी करण नी प्रक्रिया थी एक किय बिजानूनू निर्मान थाई छे से नू निर्मान थाई तो के एक किय बिजानू एक कीए अटले सुन थाई, तो के जनरली फूगनो दे है, द्वी कीए वई, परबा द्वी कीए ने आपटे 2N वडे दर्शाविय अचिए, इ अड़्दू थाई, अटले फूगनो दे है वो थाई क्यों तो के है, एक कीए, सोरी, एक कीए, एले के जहारे अर्धिकरन नी प् ॥હે અવશા સત્ત ને સતે ચાલથી વહે. यह बन्ने एक बीजा साथे जोडाई अने परिणाँमे जे देह बने छे ने जहा जैरसा लिंगी प्रत्ण निवात छे ओ, अलिंगी प्रत्ण अीनी अलिंगी प्रत्ण मात आउ आउगा मात आउ आउ तूँद नती येमा तो सीदो फूग छे निर्मान थे तम्हें जो सोट लखबर पड़ी जाचे वोला लेक्चर में तम नेकी दाने इजो जो खास पन गणिवखा ते हूँ थाई कि आप बे एक किया कवक सुत्र शेने ये द्वी किया फूग नो देह बनावेने ये पेला वच्चे आयां बे कोस केंद्र भेगा थाई मतलब के छेने द्वी कोस केंद्री ये अवस्था उत्पन थाई मतलब n प्लस n गणिवखा ते हूँ थाई कि आ बे कोस केंद्र भेगा थाई सीद्धू 2n बनाई नाके पण घणी वकत सूँ थाई तो के बन्य कोस्ट छेई भेगान भेगारे मतला एक बीजासा जोडाता न थी कवक सुत्र या कोई पण अंदर कोस्ट के अंदर गेरला होई तो के बी है तो एवी जे अवस्था छे एने केवाम आवे छे द्वी कोस्ट केंद्री अवस्था पण द्वी कोस्ट केंद्री अवस्था पण जोवाम आवेशे तो आथ यू लिंगी प्रद्नन विशे नी माहीती वरबर हुए कोई पण फूग छे इनी देह नी रचना कवक सुत्र अने फल काई इना आधारे फूग ने अलग-अलग प्रकारना भाग नी अंदर विभाजित करवा मावे छे ये बद्दाई भाग भी से आपड़े नेक्स लेक्चर नी अंदर अभियास करशू ओके तो आसा राखिया के बदाने लेक्चर पसंद आई वोई इसे वदूने वदू चैनल ने लाइक करो सबस्क्राइब करो ने शेर करो ने वदूने वदू भी दियार थी वसुदी पहुचाड़ो कोईपन प्रकानों डाउट वोई तो मने पूछो अने थोड़ूक एव नो समझाए छेलो थोड़ोक भाग छे थोड़ोक टॉफ छे तो इनो समझाए तो आ वीडियो थोड़ोक एव रिवाइंड करी ने फरिथी जो अने खास अलिंगी प्रद्नन वीसे जोवा माटे अलिंगी प्रद्नन वीसे समझवा माटे प्लेलिस्ट नी अंदर जोई 12th Science नो अभ्यास जेऊं करावुँछो मतलब के 12th Science ना जे लेक्चर लाओ छो येमा चेप्टर नंबर पेल्लू सजीवों माँ प्रद्नन छे तो इसजीवों माँ प्रद्नन जे चेप्टर छे येनी अंदर में साराम सारी ते अलिंगी प्रद्नन समझाए हुँछे येमा खास करीने वीडियो उपर जे वल्ल पेपर छे येमा जा लिंगी प्रद्नन लिखुई से जोईले जो त्यां सुधी जई हिंद जई बारत